हेलो दोस्तों, नमस्कार। educationgarh चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम इस video में 11 से 12 नवंबर 2020 chhattisgarh daily current affairs संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकते हैं सारे क्वेश्चन के बारे में डिटेल से discuss karenge और हर क्वेश्चन से संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको बताऊंगा, तो आप इस video को पूरा ध्यान से देखिए। आज का PDF आप हमारे telegram channel से भी जुड़कर download कर सकते हैं। telegram channel का लिंक video के डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ, वहाँ से आप हमारे telegram channel से जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों चलिए करंट अफेयर सेशन की ओर हमारा पहला क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों, हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहा ग्रामोदय पत्रिका छत्तीसगढ़ के किस कवि पर केंद्रित है? इसका सही आंसर है ऑप्शन फर्स्ट नरेंद्र देव वर्मा। चलिए दोस्तों यहाँ पर देख लेते हैं क्वेश्चन के स्पष्टीकरण। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने आज यहाँ अपने निवास कार्यालय में छत्तीसगढ़ राज्य गीत के रचयिता डॉक्टर नरेंद्र देव वर्मा पर केंद्रित ग्रामोदय पत्रिका का विशेषांक तथा कला साहित्य एवं संस्कृति की पत्रिका बहुमत की एक सौ एकवें अंक का विमोचन किया गया। इस अवसर पर ग्रामोदय पत्रिका के संपादक मंडल के सदस्य श्री ललित कुमार वर्मा, प्रबंध संपादक श्री अरुण कुमार श्रीवास्तव और बहुमत पत्रिका के संपादक श्री विनोद कुमार मिश्र और मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल के सलाहकार श्री विनोद वर्मा एवं दोनों पत्रिकाओं के प्रकाशन सहयोगी श्री साजिद भाई उपस्थित थे। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने इस अवसर पर कहा कि नरेंद्र देव वर्मा ने 40 वर्ष में अपने छोटे से जीवन काल में अनेक साहित्य एवं रचनाओं का लेखन किया। उनकी रचनाओं में छत्तीसगढ़ के लोक जीवन के चहल पहल तथा सुख दुख का मार्मिक विवरण मिलता है। डॉक्टर वर्मा ने छत्तीसगढ़ी और हिंदी भाषा में जो लेखन किया है यह हमारी बौद्धिक संपदा का प्रतीक है। साथ ही दोस्तों इस क्वेश्चन में देखिए, जो नरेंद्र देव वर्मा है इनके द्वारा लिखा गया एक गीत है अरपा पैरी की धार, जिन्हें दोस्तों छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा छत्तीसगढ़ के राज्य गीत के रूप में दोस्तों इन्हें गाए जाने का घोषणा किया गया था। और दोस्तों जितने भी छत्तीसगढ़ में राजकीय समारोह होगा उसका दोस्तों प्रारंभ करने से पहले यहाँ पर राजगीत का गायन किया जाएगा। साथ ही दोस्तों यहाँ पर देखिए हमारा अगला ऑप्शन दिए है लोचन प्रसाद पांडे। यहीं से भी दोस्तों क्वेश्चन बन जाता है कि लोचन प्रसाद पांडे के बारे में। दोस्तों जो लोचन प्रसाद पांडे है ये कहाँ का निवासी है? तो दोस्तों ये बालपुर का निवासी है। और बालपुर किस जिले में है? तो दोस्तों बालपुर छत्तीसगढ़ के जांजगीर चांपा जिले में है। और दोस्तों बालपुर को साहित्य साहित्य का तीर्थ कहा जाता है। दोस्तों यहाँ पर बालपुर को साहित्यकारों का तीर्थ कहा जाता है, इसलिए यह जो फैक्ट है इंपॉर्टेंट है। साथ ही दोस्तों लोचन प्रसाद पांडे छत्तीसगढ़ के प्रथम नाटक का दोस्तों यहाँ पर रचना किया था और उस नाटक का नाम क्या है? तो कलिकाल। दोस्तों छत्तीसगढ़ में प्रथम नाटक का रचना किसने किया था? तो ये जो लोचन प्रसाद पांडे है दोस्तों यही है और इसका रचना का नाम है कलिकाल।
साथ ही दोस्तों यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमारा दूसरा ऑप्शन दिया है मुकुटधर पांडे। दोस्तों जो मुकुटधर पांडे हैं इन्हें छायावादी काव्य धारा के जनक कहा जाता है। दोस्तों इन्हें छायावादी काव्य जो धारा है इन्हें इनके जनक के रूप में जाना जाता है। और इनका दोस्तों छायावादी संबंधित प्रथम कविता थे कुर्री, कुर्री के प्रति। ये दोस्तों छायावाद से संबंधित प्रथम कविता थे। और यहाँ पर दोस्तों अगला ऑप्शन दिए हैं बंसीधर पांडे। दोस्तों जो बंसीधर पांडे है यह छत्तीसगढ़ में प्रथम दोस्तों उपन्यासकार है, छत्तीसगढ़ी का प्रथम उपन्यासकार है। और इनके जो पुस्तक का नाम क्या है तो हीरू, हीरू के कहनी। यहाँ पर दोस्तों हीरू के जो कहिनी नामक इनका जो उपन्यास है यह छत्तीसगढ़ी का प्रथम उपन्यास है और इन्हें छत्तीसगढ़ में प्रथम उपन्यासकार के नाम से इन्हें जाना जाता है। आप इतने फैक्ट को इस क्वेश्चन से रिलेटेड करके याद रखिए। साथ ही यहाँ पर दोस्तों देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। देखिए हाल ही में छत्तीसगढ़ लोक कला शिल्प संसार विक्रय सह प्रदर्शनी का आयोजन कहाँ किया गया? इसका सही आंसर है ऑप्शन थर्ड रायपुर में आयोजन किया गया। क्वेश्चन के स्पष्टीकरण देखते हैं। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने बूढ़ा तालाब विवेकानंद सरोवर के हाल ही में हुए उन्नयन कार्य के उपरांत आज शाम इसके बेहद आकर्षक और रोशनी से जगमगाते तट पर छत्तीसगढ़ लोक कला शिल्प संसार विक्रय सह प्रदर्शनी का अवलोकन किया। मुख्यमंत्री यहाँ रायपुर प्रशासन की मदद से संचालित महिला स्व सहायता समूहों बिहान, नगर निगम महिला स्व सहायता समूहों तथा छत्तीसगढ़ माटी कला बोर्ड तथा बिलासा हैंडलूम एम्पोरियल तथा छत्तीसगढ़ खाद्य एवं ग्राम उद्योग बोर्ड, छत्तीसगढ़ हस्तशिल्प बोर्ड द्वारा बनाए गए मिट्टी और गोबर के आकर्षक दिए पूजन सामग्री तथा लोक शिल्प सामग्री सहित अन्य पारंपरिक कलाओं के माध्यम से निर्मित सामग्रियों का भी यहाँ पर अवलोकन किया गया है। अब दोस्तों यह जो है ये छत्तीसगढ़ के बूढ़ा तालाब के दोस्तों जो बूढ़ा तालाब है इन्हें विवेकानंद सरोवर के नाम से जाना जाता है। और ये छत्तीसगढ़ के किस जिले में है तो ये रायपुर जिले में है। तो आप छत्तीसगढ़ के मैप में देखिए, यह है छत्तीसगढ़ के मैप और दोस्तों छत्तीसगढ़ के मैप में यह है रायपुर। दोस्तों यह ये जो है रायपुर जिला है, जो दोस्तों रेड कलर का यहाँ पर डार्क किया गया है, ये रायपुर जिला है और रायपुर जिले का पूरा यहाँ पर व्यू दिखाया गया है। रायपुर जिले से सबसे पहले यही क्वेश्चन बन जाता है कि रायपुर शहर का स्थापना किसने किया था। दोस्तों जो कलचुरी राजवंश के राजा रामचंद्र देव थे, इनके द्वारा चौदह सौ नौ ईस्वी में रायपुर शहर को बसाया गया था और इसका नामकरण अपने पुत्र ब्रह्मदेव राय के नाम पर इसका नामकरण किया गया था। दोस्तों यहाँ से एक और क्वेश्चन बन जाता है कि रायपुर जिले का गठन कब हुआ था। तो दोस्तों दो नवंबर अठारह सौ इकसठ, दो नवंबर अठारह सौ इकसठ को रायपुर जिले का गठन किया गया था।
साथ ही दोस्तों जब अठारह सौ बैसठ में अठारह सौ बैसठ में जब छत्तीसगढ़ को एक संभाग बनाया गया तब उसका मुख्यालय रायपुर को बनाया गया था। दोस्तों यहाँ से एक और क्वेश्चन बन जाता है कि रायपुर किस नदी के किनारे बसा है? तो दोस्तों जो रायपुर है ये खारून नदी के किनारे बसा है। और दोस्तों रायपुर जिले में है लाभांडी रिसर्च फार्म। दोस्तों यह प्रदेश का प्रथम कृषि अनुसंधान केंद्र है। और दोस्तों यह सबसे प्राचीन कृषि अनुसंधान केंद्र भी है, जिसे बाद में धान अनुसंधान केंद्र का भी दर्जा दे दिया गया। और दोस्तों जो लाभांडी रिसर्च फार्म रायपुर है, इसकी स्थापना कब हुआ था? तो इसकी स्थापना 1903 में हुआ था। और दोस्तों यहाँ पर देखिए जो रायपुर है, यह रायपुर नगर निगम प्रदेश का प्रथम नगर निगम है और इसकी स्थापना कब हुआ था? तो उन्नीस सौ सड़सठ में रायपुर नगर निगम की स्थापना हुआ था। और यह दोस्तों प्रदेश का सबसे प्राचीन नगर निगम है। साथ ही दोस्तों इससे एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रदेश में नगर निगम की संख्या के आधार पर सबसे बड़ा जिला कौन है? तो दोस्तों नगर निगम संख्या के आधार पर प्रदेश का सबसे बड़ा जिला है दुर्ग। और दोस्तों दुर्ग में एक नए नगर पंच नगर निगम का गठन हुआ था, जिसका नाम है दोस्तों यहाँ पर रिसाली नगर निगम। यह दोस्तों जो रायपुर नगर निगम है, यह सबसे प्राचीन और छत्तीसगढ़ का प्रथम नगर निगम है। साथ ही यहाँ पर देखिए दोस्तों कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन इन्हीं फैक्ट से मिलकर बन जाता है। देखिए दोस्तों इस मैप को देखिए, यहाँ पर है उरला। दोस्तों यह जो उरला है यहाँ पर प्रदेश का प्रथम औद्योगिक विकास केंद्र की स्थापना यहाँ पर किया गया था। और दोस्तों ये उरला है, यह प्रदेश में निवेश के आधार पर प्रदेश का सबसे बड़ा औद्योगिक विकास केंद्र है। दोस्तों उरला के बगल में ही है एक सिलतरा। दोस्तों यह सिलतरा प्रदेश में सबसे बड़ा क्षेत्रफल के अनुसार से औद्योगिक विकास केंद्र है। साथ ही यहाँ पर देखिए दोस्तों कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट है, जैसे देखिए दोस्तों ये तिल्दा है। तिल्दा में दोस्तों पाली पार्क की स्थापना किया गया है और तिल्दा में दोस्तों राइस मिल कॉम्प्लेक्स का भी स्थापना किया गया है। छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक राइस मिलों की संख्या रायपुर जिले में है, परंतु राइस मिलों का सर्वाधिक केंद्र कहाँ पर है? तो ये धमतरी जिले में है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर देखिए ये है चंदखुरी। दोस्तों जो चंदखुरी है यहाँ पर इस भारत में एकमात्र कौशल्या माता के मंदिर की स्थापना चंदखुरी में हुआ था। साथ ही दोस्तों यहाँ पर देखिए आरंग है। ये दोस्तों आंगर आरंग है, इन्हें छत्तीसगढ़ में मंदिरों का नगर के नाम से इन्हें जाना जाता है। और ये दोस्तों रायपुर देखिए, यह है नया रायपुर। साथ ही दोस्तों यहाँ पर देखिए स्वामी विवेकानंद हवाई अड्डा। दोस्तों यह माना कैंप रायपुर में इसका निर्माण किया गया है और यह प्रदेश का एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। आप इतने फैक्ट को इस जिले से रिलेटेड करके याद रखिए। साथ ही दोस्तों यहाँ पर करंट अफेयर सेशन का हमारा अगला क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय रायपुर का कुलपति कौन है? इसका सही आंसर है ऑप्शन देखिए एक, डॉक्टर एस के पाटिल। क्वेश्चन के स्पष्टीकरण देखते हैं। कृषि महाविद्यालय एवं अनुसंधान केंद्र साजा में कुलपति doctor S K Patil, doctor R K Vajpayee निदेशक अनुसंधान सेवाएं एवं डॉक्टर एस सी मुखर्जी निदेशक प्रसार सेवाएं एवं doctor G K Das director farm Indira Gandhi कृषि विश्वविद्यालय रायपुर का आगमन हुआ। इस अवसर पर सभी उच्च अधिकारियों ने कृषि महाविद्यालय एवं अनुसंधान केंद्र की गतिविधियों का निरीक्षण किया। इस तारतम्य में डॉक्टर जी के दास ने फार्म में चल रही बीज उत्पादन कार्यक्रम एवं आगामी रबी सीजन में लगाई जाने वाली फसलों की जानकारी ली। इसके पश्चात कृषि महाविद्यालय के अधिष्ठाता डॉक्टर डी एस ठाकुर के नेतृत्व में कुलपति एवं अन्य सम्मानीय अधिकारियों ने क्षेत्र पर भ्रमण किया एवं प्रशासनिक भवन छात्रावास का भी वहां पर विस्तृत चर्चा किया गया। अब दोस्तों इस क्वेश्चन में कुछ और ऑप्शन दिए हैं, उनके बारे में जानिए। जैसे दोस्तों यहाँ पर देखिए हमारा सेकेंड ऑप्शन है, ये दोस्तों डॉक्टर एस के पाटिल है, तो दोस्तों इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय रायपुर है, इनके कुलपति है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर देखिए ममता चंद्राकर, दोस्तों ममता चंद्राकर को खैरागढ़ में दोस्तों जो इंदिरा कला एवं संगीत विश्वविद्यालय है, इसकी दोस्तों यहाँ पर कुलपति नियुक्त राज्य सरकार द्वारा किया गया था। दोस्तों राज्यपाल द्वारा इनका नियुक्त किया गया था। साथ ही दोस्तों दो जो है इंदिरा कला एवं संगीत विश्वविद्यालय, यह प्रदेश का सबसे प्राचीन विश्वविद्यालय। साथ ही दोस्तों यहाँ पर देखिए इंदिरा कला एवं संगीत विश्वविद्यालय दोस्तों यह एशिया का एकमात्र संगीत विश्वविद्यालय है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर देखिए हमारा अगला ऑप्शन दिया है डॉक्टर एमिल लकड़ा। दोस्तों जो डॉक्टर एमिल लकड़ा है इन्हें संत गहिरा गुरु विश्वविद्यालय सरगुजा के दोस्तों इन्हें कुलपति नियुक्त किया गया है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर देखिए डॉक्टर बंस गोपाल सिंह है। दोस्तों जो डॉक्टर बंस गोपाल सिंह है इन्हें प्रदेश का एक प्रथम मुक्त विश्वविद्यालय जिसका नाम है दोस्तों पंडित सुंदरलाल शर्मा मुक्त विश्वविद्यालय, इसका दोस्तों कुलपति डॉक्टर बंस गोपाल सिंह को नियुक्त किया गया था। और दोस्तों जो सुंदरलाल शर्मा इन्हें छत्तीसगढ़ के गांधी के नाम से इन्हें जाना जाता है। और दोस्तों सुंदरलाल शर्मा को छत्तीसगढ़ का प्रथम स्वप्न दृष्टा के नाम से भी इन्हें जाना जाता है। साथ ही दोस्तों कुशाभाऊ ठाकरे पत्रकारिता एवं जनसंचार विश्वविद्यालय में प्रोफेसर बलदेव भाई शर्मा को भी कुलपति के रूप में नियुक्त किया गया है। आप इतने फैक्टर को इस क्वेश्चन से रिलेटेड करके याद रखिए। साथ ही यहाँ पर देखिए दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। ये दोस्तों ये जो क्वेश्चन है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाली है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर देख लेते हैं, हाल ही में छत्तीसगढ़ में कितने नई तहसीलों का गठन किया गया है जिसका राज्य सरकार ने अधिसूचना जारी कर दी है। इसका सही आंसर है ऑप्शन देखिए थर्ड, छत्तीसगढ़ में नए तेईस तहसीलों की गठन की गई है। दोस्तों इस क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आप अच्छे से देखिए। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन का स्पष्टीकरण भी देख लेते हैं, फिर दोस्तों यहाँ पर जो अधिसूचना जारी किया गया है उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। छत्तीसगढ़ में तेईस नई तहसीलों का गठन किया गया। नवीन तहसीलों का गठन के संबंध में राज्य सरकार ने अधिसूचना जारी कर दी है।
राज्य सरकार द्वारा जारी आदेश के अनुसार उपरोक्त विषय के अंतर्गत प्रदेश में तेईस नवीन तहसीलों का गठन किया जा रहा है। उक्त तहसीलों दिनांक ग्यारह ग्यारह दो हज़ार बीस को राजपत्र की अधिसूचना में प्रकाशन के साथ ही प्रभावी होंगी। साथ ही दोस्त यहाँ पर देखिए जो राजपत्र है इसके बारे में भी बताएंगे। साथ ही दोस्तों यहाँ पर कुछ नंबर्स भी दिया गया है, इनके बारे में जान लीजिए। जैसे देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारा पहला ऑप्शन दिया है दस। दोस्तों जी ये टेन संख्या है। वर्तमान में छत्तीसगढ़ में कुल भू आवंटित जिलों की संख्या कितनी है? तो यहाँ पर दस है। बिलासपुर दोस्तों प्रदेश में एक और भू आवंटित जिले के रूप में बढ़ा है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर गौरेला पेंड्रा मरवाही जिले बिलासपुर जिला का विभाजन करके बनाया गया है, जिसके कारण बिलासपुर भी भू आवासीय जिला बन गया है। यहाँ पर देखिए दोस्तों प्रदेश में अंतर्राज्यीय सीमा वाला जी जिलों की संख्या कितनी है? तो प्रदेश में अंतर्राज्यीय सीमा वाला जिलों की संख्या अट्ठारह है। और दोस्तों प्रदेश में कुल यहाँ पर जिलों की संख्या कितनी है? तो अट्ठाईस है। और दोस्तों जो गौरेला पेंड्रा मरवाही जिला है यह प्रदेश का अट्ठाईसवां जिला है। साथ ही यहाँ पर देखिए दोस्तों प्रदेश में टोटल पचासी विकासखंड ऐसे हैं जिसे आदिवासी विकासखंड कहा जाता है। दोस्तों प्रदेश का जो 85 विकास खंड है इन्हें आदिवासी विकास खंड कहा जाता है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर देख लेते हैं जो रा, राज्य सरकार द्वारा जो राजपत्र में अधिसूचना जारी किया गया है इनके बारे में। यहाँ पर देखिए दोस्तों ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। यहाँ पर देखिए नवीन तहसीलों का गठन किया जा रहा है। इसके लिए दोस्तों जो राजपत्र में अधिसूचना जारी किया गया है तो यहाँ पर देख लेते हैं कि कौन कौन से यहाँ पर जो जिले में कितने कितने तहसील का यहाँ पर गठन किया गया है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों राज्य के पंद्रह जिलों में तेईस नए तहसीलों का गठन किया गया है। इसमें देखिए दोस्तों मैं ये भी बताऊंगा कि प्रदेश में कुल वर्तमान में तहसील भी है, इनको भी यहाँ पर लास्ट में देखने का कोशिश करते हैं। सबसे पहले रायपुर जिले में देखिए जो खरोरा और दोस्तों गोबरा नावापारा है इन्हें भी तहसील बना दिया गया है। और धमतरी जिले के भखारा को बना दिया है दोस्तों। और दुर्ग जिले के बोरी और भिलाई थ्री को भी यहाँ पर दोस्तों नई तहसील बना दिया गया है। राजनांदगांव के दोस्तों यहाँ पर गंडई है, इन्हें भी नई तहसील का दर्जा दे दिया गया है। साथ ही यहाँ पर दोस्तों बालोद जिले के अर्जुंदा और दोस्तों यहाँ पर बिलासपुर जिले के सकरी, रतनपुर और बेलगहना, इन तीनों को दोस्तों यहाँ पर बिलासपुर जिले में नए तहसील का गठन किया गया है। साथ ही यहाँ पर देखिए दोस्तों जो मुंगेली है यहाँ पर लालपुर थाना क्षेत्र है, इन्हें तहसील का दर्जा दे दिया गया है। साथ ही दोस्तों जांजगीर चांपा में सारा गांव, बमनीडीह और बाराद्वार, इन सभी को तहसील का दर्जा दे दिया गया है। दोस्तों जो मेरा तहसील यही है, अभी दोस्तों उप तहसील था, लेकिन जो बमनीडीह है अब ये।
अब दोस्तों तहसील बन गया है, ये खुशी की बात है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर देखिए जो कोरबा है, इसे दर कोरबा जिले के दोस्तों यहाँ पर दर्री और हरदी बाजार को यहाँ पर नई तहसील बनाया गया है। और सरगुजा जिले के दोस्तों जो दरिमा है, इनको भी दोस्तों नई तहसील बनाया गया है। बलरामपुर रामानुजगंज में दोस्तों यहाँ पर रामचंद्रपुर और सामरी को नई तहसील बनाया गया है। कोरिया जिले के दोस्तों केल्हारी है, इन्हें नई तहसील बनाया गया है। दोस्तों यहाँ पर देखिए जो सूरजपुर है, इन्हें लेटोरी को भी दोस्तों यहाँ पर तहसील सूरजपुर जिले के लेटोरी है, इन्हें नई तहसील बनाया गया है। जशपुर जिले के दोस्तों जो सन्ना है, सन्ना को नई तहसील बनाया गया है। दोस्तों जो सन्ना है, इन्हें छत्तीसगढ़ का स्विट्जरलैंड कहा जाता है। यहाँ पर दोस्तों देखिए जो सुकमा जिला है, सुकमा जिले के गादी रास को नई तहसील का दर्जा दे दिया गया है। और दोस्तों यह आज से ही प्रभावी हो चुका है। दोस्तों यहाँ पर देखिए ग्यारह तारीख ग्यारह नवंबर 2020 को दोस्तों यह नई तहसील बन बन गया है। और दोस्तों इसी दिन से यह जो है प्रभावी रूप से नई तहसील बन चुके हैं। अब दोस्तों सबसे पहले यह सवाल आता है कि अब प्रदेश में तो नई तहसीलों की संख्या कितनी है। तो यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पर एक यहाँ पर दोस्तों ये देखिए एक पिक यहाँ पर प्लेस हो चुका होगा। इसमें दोस्तों लिखा है जैसे प्रदेश में दोस्तों यहाँ पर देखिए इससे पूर्व दंतेवाड़ा जिला में बड़े बचेली को एक सौ पचासवां, दोस्तों जो बड़े बचेली है इन्हें एक सौ पचासवां तहसील घोषित किया जा चुका है। और दोस्तों उसके बाद चिरमिरी जो कोरिया जिला है इन्हें एक सौ इक्यानवा और एक सौ बानवा तहसील के रूप में भटगांव कवर्धा जिले के, और दोस्तों एक सौ तिरपनवा लवन बलौदा बाजार जिले के, और दोस्तों यहाँ पर देखिए एक सौ चौवनवा गंडई। दोस्तों यहाँ पर देखिए जो राजनांदगांव जिले में गंडई है, इन्हें दोस्तों पहले भी घोषणा किया गया था, लेकिन इसका अधिसूचना अभी जारी किया गया है। दोस्तों ये जो गंडई है, यहाँ पर दोस्तों देखिए फिर एक सौ पचपनवा नंबर का है रेंगा खार कबीरधाम जिले के, और दोस्तों यहाँ पर देखिए एक सौ छप्पनवा है शिवरी नारायण जांजगीर चांपा जिले के। इस प्रकार से देखिए दोस्तों पहले एक सौ छप्पनवा तहसील कौन था, तो पहले एक सौ छप्पनवा तहसील था शिवरी नारायण, और कौन सी जिला है तो दोस्तों ये जांजगीर चांपा जिला है। और अभी दोस्तों कितना तहसील का नया गठन किया गया है, तो इसमें दोस्तों पहले पहले देखिए दोस्तों पहले एक सौ छप्पन था और दोस्तों अभी तेईस नई तहसील का गठन किया गया है। इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पर एक सौ, यहाँ पर दोस्तों उन्यासी, एक सौ उन्यासी नई तहसील का यहाँ पर दोस्तों गठन किया जा चुका है। लेकिन यहाँ पर देखिए दोस्तों इसको इस अधिसूचना में दोस्तों बताया गया है, और दोस्तों जो स्क्रीन में यहाँ पर फ्लैश हुआ था दोस्तों उनमें भी यहाँ पर दिखाया गया है एक सौ चौवनवे तहसील के रूप में। इस प्रकार से दोस्तों छत्तीसगढ़ में जो कुल तहसील होगा या तो एक सौ उन्यासी होगा या तो दोस्तों एक सौ अठहत्तर तहसील वर्तमान में होगा। इसके लिए दोस्तों अभी कंफर्म डाटा अभी पता नहीं है। जैसे दोस्तों आपको कंफर्म हो जाएगा मैं आपको इसके बारे में बता दूंगा कि वर्तमान में छत्तीसगढ़ में कुल नए तहसीलों की संख्या कितनी है। लेकिन दोस्तों इन्हीं के आसपास ही होने वाला है। या तो दोस्तों यहाँ पर से वन सेवन नाइन होगा या तो दोस्तों वन सेवन एट यहाँ पर तहसीलों की संख्या होगी। साथ ही यहाँ पर देखिए दोस्तों करंट अफेयर सेशन का नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दुर्ग संभाग आयुक्त श्री टी सी महावर की कविताओं पर केंद्रित पुस्तक कविता का नया रूपाकार का लोकार्पण किसने किया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन थर्ड श्री विनोद कुमार शुक्ला ने दुर्ग संभाग के संभागायुक्त टी सी महावर की कविताओं पर केंद्रित कविताओं का नया रूपाकार पुस्तक का लोकार्पण किया है। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। संभागायुक्त श्री टी सी महावर की कविताओं पर केंद्रित कविता का नया रूपाकार का लोकार्पण हिंदी कविता के सबसे महत्वपूर्ण कवि श्री विनोद कुमार शुक्ल के हाथों में एक वर्ग समारोह में हुआ है। इस पुस्तक में तीस सक्रिय चरों तथा सुधी लेखकों और मित्रों की श्री महावर कविता संग्रह के शोध पर सम्मिलित किया गया है। इसका चयन सुप्रसिद्ध कवक, यहाँ पर दोस्तों इसका जो चयन है इस सुप्रसिद्ध कथाकार श्री शशांक ने किया। पुस्तक का प्रकाशन पहले पहल पहले पहल दोस्तों यहाँ पर प्रकाशन भोपाल के द्वारा किया गया है। संग्रहित गद्य में नए रूप देने की कवि कथाकार श्री रामकुमार तिवारी की भूमिका महत्वपूर्ण रही है। उल्लेखनीय है कि श्री महावर के अब तक विस्मिता न हो इतनी ही नमक, नदी के लिए सोचो हिज्जे सुधरता है, चांद, शब्दों से परे, इस तरह से पांच कविताओं का संग्रह आ चुका है। उन्हें पंडित मदन मोहन मालवीय स्मृति पुरस्कार, नई दिल्ली, अंबिका प्रसाद दिव्य पुरस्कार और पंजाब कला साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर देखिए जो दुर्ग संभागायुक्त त्रिलोक महावर के दोस्तों यहाँ पर काव्य संग्रह है, जिसका इस इस पर केंद्रित पुस्तक का नाम है कविता का नया रूपाकार। आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।